तो समन भेजा है साथ अगस को एडी के सामने उनको पेश होना होगा गौरतलब है कि सुशान सिंग सुसाइड मामले में रिया चक्रवर्ती पर कई गंभीर आरोप लगे हैं सुशान के पिता द्वारा वेहर पुलिस को दी गई आरोप लगाए गए थे कि रिया की नजर सुश कि इदर सीवी आई जांश का जो नोटिफिकेशन है वो जैसे ही मिला है उसके बाद सीवी आई को मिलने के बाद सियासी दलों की प्रतिक्रिया तेज हो गई है आर जेडी और कॉंग्रेस ने कहा है कि इस पर राजनीती बिलकुल नहीं होनी चाहिए जबकि बीजेपी ने कह है कि सुप्रीम कोट की तलख टिपणी के बावजूद महराज सरकार बेशर्म बनी हुई है सुसान सिंग राजपूर्ट सुसाइट मामले की जांच अब सीवी आई करेगी इसके पहले भी कुछ ऐसे मामले हैं जिसको सीवी आई ने लटका कर रख दिया इस मामले की जांच सीवी आई करके दूद का दूद और पानी का पानी करे और असली गुनागार को देश की जनता के सामने लाए यही हम लोगों की मांग है इस पर किसी को राजनिती नहीं करनी चाहिए उजे उमीद है और भारत के तमाम सुषांतिंग चाहने वाले लोगों का और जो नया में विश्वास रखता है उस सब को उमीद है कि अब भारत सरकार सीवी आई जांच आवश्च कराएगी और निचीत तोर पे जनभाबनाओं का ध्यान रखते हुए सुषांतिंग के परिवार बालों को कैसे नया मिलेगा इस पे निचीत तोर पे उनके आदेशों का पालन हम सब करेंगे सुप्रीम कोर्ट की तल्क टिपनी के बाद भी महरास्ट की सीव सेना कॉंग्रेस एन सीपी गठबंधन सरकार कितनी बिशर्ण बनी हुई है हमारे IPS को अभी भी कोरेंटाइन किया हुआ है और ये लुग सुप्रीम कोर्ट जो एक्क्यूजड है उसी के पक्ष में गए सीबी आई जांच के खिलाफ गए हैं तो आप समझ सकते हैं कि एक तरीके से मुंबई पुलिस और महरास्ट सरकार सबूतों को मिटाने और तथ्यों से सेट छेट चार करने में लगी हुए ये जो रियूमर है ये सत्यक प्रतीत होता है इधर जेडियू ने कहा है कि दुनिया को अब पता चल गया है कि दाल में कुछ काला है और या दाल पूरी तरह से काली है देखिए सुसान सिंग राटकूत के चाहने वालों को अब ये भरोसा हो गया है कि न्याय मिलने की राम में कोई बाधा आप नहीं आ सकती है एक तरफ बिहार के लोगप्रिय मुख्यमंत्री निदिश कुमार जी किये अनुशंसा पर केंद्र सरकार ने सीबियाई जाच को मंजूरी दे दी जिसकी अधिस सुचना भी निर्गत हुए आर्जेटिया कॉंग्रेस जैसी पार्टिया जो भी का है लेकिन सीबियाई अप्रिसाख और विश्वस्नेता के अनुरूप इस बाबले में गुनागारों को सामने लाने का काम करेगी ये भरोसा पूरे देश को है सरोच्य नयाले में भी माननी इस रोच्य नयाले ने सुनवाई के दोरां को लुटिपड़ी की कि ये गलत है किसी आईप्रेस अफ़र को कुरंटीन किये हुए हैं अन्प्रोफेस्टनल तरिका है ये उसके बाद पटना का आई जी ने वहां का अधिकारी से बात की कि अब तो माननी सुप्रीम कोट का अबजर्वेशन आ गया अब आप क्या कहना है फिर भी कोई शकरात्मक जवाब नहीं दिया मुझे उमीद थी कि साम तक या रात तक उसको छोड़ देंगे लिए रात में कई बारे बज़े के आज पास मैंने जब बात किया अपने पता नहीं किया गया है और उसी तरह घर में जिसे थे उसी तरह गिश्ठाव सुमाना है और से बाहर टालने भी नहीं निकल रहे हैं क्योंके खिलाब मुकदमा ना दर्ज कर लाए नवजीत फिलान हमारे साथ जुड़ रहे हैं हमारे सहयोगी पटना से हम कोशिश करेंगे कि मु इसे केस होते हैं हमने देखा पास्ट में कि वह अठका देती है उनको फसा देती है रोक देती है ये समझ नहीं आरी दोरी तरह की बात है ठीक है नवजीत से हम जड़ा कोशिश करते हैं कि एक बार बात करें लेकिन डेवलेपमेंट लगातार हो रही है कल की अगर बात करें सुप्रीम कोट में एक केस गया था सुप्रीम कोट ने तल्क टिपणी की है और महरासरकार से ये कहा है कि क्वारिंटीन करना किसी भी IPS अधिकारी को सही नहीं है ये सही नियत को नहीं दर्शाता है स्टेटस रिपोर्ट मांगी है मुंबई पुलिस से कि आप बताईएगा दो दिन के अंदर आखिर आपने किया क्या है प्रोग्रेस क्या है आपकी क्या कुछ आपने बातचीत की है नवजीत आपका आवाज आ रही है सवाल ये था नवजीत, पहले कह रहे देजिय को सवाल होना लाज में चुकि एक तरफ आप पहले कहते हैं कि आप सीवे आई जाच किजिये, फिर सीवे आई जाच होती है राशसरकार और उनके घर वाले चाहते हैं कि सी लियी जा जेख हो तो अब कहा जा रहा हना कि सिलिया आठ का लिती है यही पॉल्टिक से हैसे एक बिसेश जाती से आते हैं तो ऐसे में उनके वोटरों के बीच एक मैसेज देने की कोशिश कर रहे थे रारत की और से किया जा रहा था कि देखे आपके जो लोग हैं वो सरकार के जो सरकार के तरफ से कैसे बिरूखी है लेकिन इस तरीके से जो नितीशकुमान ने जो एफायार करवाया है एफायार करवाने के बाद अपने जो टीम भेजी महराष्ट में जब चार सदस जाते हैं तो उनको खुले रूप में जाज करने दिया आता है लेकिन कोई नहीं मिल पाएगा वहार आनने वारा समय बतायेगा कि आखिर और ज्यदी किए चाकर है डिर형 शरकार नोट जा रहा है सिभी आई पे तो कही ने कही एक सियासी डामेबाजी है सियासी जो कर लिए बैनवाजी है अब विपक्ष को आपका लिए कि जो आर राज अपनी बात कम्प्लीट कीजिए फिर मैं सवाल करता हूं जल्दी से जी देखे बिलकुल एक कहीं ने कहीं सियासी ही चल रही है क्याओं किया स्यासी गल्यारे किजो खबरे बातstudty होते हैं उसमें से सुसान्त हैं एक मात्र बने हुए हैं एक राज़नीती केंद्र बिहार में बाड है कोरोना है सिंक्रमन है इसे में इन सब चीजों से सुसान के आता है। या जो प्रशास्निक महकमा है या पी एच्क्यू है क्या कोई रिक्वेस्ट गई है या इंतजार ही कर रहे हैं कि महराश पुलिस उनको विने तिवारी जी को अपने आप से छोड़ दे या सुप्रीम कोट जब कही की तब ही छोड़ दे मतलब कुछ अब रिक्वेस्ट जाए को अब रिया की रिया को समंद दिया गया है उनके चार्टर अकाउंटरेंट को समंद दिया गया है सी बी आई की अगर कोई ये कहें कि सी बी आई से आप बेल ले सकते हैं लेकिन एडी के मामले में आप बेल नहीं ले सकते हैं शिकंजा एडी की तरफ से कस रहा है और सबसे बड़ी बात ये कि EDI ने संवन्त दे दिया रिया आएंगी क्या पता है कहां पर है रिया? ग्रिया चक्रवर्थी जो है वो एक law abiding citizen है इसका मतलब कहने कि यह साफ होता है कि जब उने 7 अगस्त के लिए समन जागे कि आईडी ने और जो वक्त दिया है उस वक्त हो सकता है कि ग्रिया चक्रवर्थी मुंबई के ED दफ्तर में पहुंचेंगी और जो पूछता चे उसमें शामिल होंगी इसके अलावा अब सुप्रीम कोर्ट में जब मामला एक हस्ते के लिए टल गया रविंद तो ऐसे में सबसे बड़ी बात यह है कि खुद ग्रिया चक्रवर्थी चाहते थी इस मामले में CBI जांच हो और ऐसे में अगर CBI या जैफाय रजिसर कर लेती है तब उनके वकीलों को या रिया चक्रवर्थी को CBI जांच सकता है यह बाद उनको जो है निश्चित और सुप्रीम को बता नहीं पड़ सकती है तो निश्चित और नहीं जवाब देना पड़ेगा राकेश मुझे दो चीज़ और हमारे दर्शकों को बता दीजिए कल जो टिपणी में कहा गया कि दो दिन के अंदर मुंबई पुलिस अपनी जांच रिपोर्ट दे प्रोग्रेस रिपोर्ट दे तो अभी तक आप आप आपने एफाई आर दर्ज नहीं की मुंबई पुलिस अब क्या आप आगे एफाई आर दर्ज करेंगे तो वो कितनी वजंदार होगी और क्या मुंबई पुलिस सैटिस्वाई कर पाएगी अब तक कि अपनी जांच के आधार पर सुप्रीम कोर्ट को महकमे में हड़कम सा मचा होगा निश्य तोर पर हड़कम सा मचा हुआ है क्योंकि मुंबई पुलिस को अपना प्रोफेशनलिजम जो है वो बताना है और ऐसे में मुंबई पुलिस अब तक जो जांच की है जिसमें उन्होंने चपन लोगों के बयान दर्ज किये हैं मुंबई पुलिस की जांच थी वो नेपुटिसम की तरफ जा गई थी एसे में सबसे बड़ा सवाल यही हुटता है कि आखेर आपने रिया चक्रवती का जो मामला जो परिवार ने जो जता है शक उसको छोड़कर दिया आपकी जांच नेपुटिसम के आंगे क्यों बढ़ विया चक्रवत्या उसके जो दोस्त है उसके जो सांती है उन से सुशान सिंगो खत्रा आए जिस पार मुंबई पुलिस ने यह सफाय को दे दी कि हमारे पास कोई लिखित में शिकायत नहीं थी इसलिए हमने जांच नहीं की लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह उठाए कि जब स तक का जो हाथ में ठपा लगा हुआ है 15 अगस कोई आजाद होंगे या पहले भी मुंबई पुलिस महरबानी कर सकती है और बाकी चार्ट पुलिस करने के लिखित मामला मुंबई पुलिस के पास नहीं बलकि BMC के पास है BMC ने जो जवाब देजा है पटना के IG को उसके मुत कारी देने के लिए साथ